बचपन से ही मुझे लेफ्ट हेंडर्स अच्छे लगते थे जब क्रिकेट को समझना शुरू किया तो विनोत कामली की बल्लेबाजी और वसीम अकरम की गिंदवाजी तेखना मुझे बहुत अच्छा लगता था फिर मैंने लेफ्ट हेंडर्स और राइट हेंडर्स के ऊपर कुछ रिसर्च कर डाले आहिए मैं आपको बताता हूँ क्रिकेट में हाथों के इस्तमाल के आधार पर कितने तरह के प्लेएर्स होते हैं पहला केस जो सबसे आम है वो है नेचरल राइट हैंडेड प्लेयर जो की बॉलिंग और बैटिंग और बॉल को थो करना सारे काम राइट हैंड से करते हैं जैसे धोनी, विराट कोहली, दिनेश कार्तिक और भी कई ऐसे प्लेयर दूसरा केस जो नेचरल राइट हैंड होते हैं ये बॉलिंग, बैटिंग और बॉल को थो करना सारे काम राइट हैंड से करते हैं जैसे रविंद्र जडेजा, यूवराज सिंग, इरफान पठा और ऐसे कई खिलाड़ी तीसरा केस जिनका नेचुरल हैंड तो राइट हैंड होता है मगर बैटिंग लेफ्ट हैंड से करते हैं और बॉलिंग और थ्रो करने के लिए अपने राइट हैंड का ही इस्तिमाल करते हैं जैसे ब्राइन लारा, सौरफ गांगुली, गौतम गंभी, शिकर दवन, क्रिस गेल, रिशव पन और जैसे कई खिलाडी हैं चौथा केस इनका नेचुरल हैंड लेफ्ट हैंड होता है लेकिन ये बैटिंग राइट हैंड से करते हैं बॉलिंग और बॉल को थ्रो करना अपने नेचुरल हैंड यानि लेफ्ट हैंड से करते हैं इस कैटेगरी में जहीर खान, आशीश नहरा, इंजमाम उलहक और ऐसे कई प्लेयर्स आते हैं पार्चनों केस, पिछले दिनों कुछ ऐसे प्लेयर्स आये हैं जो दोनों ही हाथों से गेलवाजी कर सकते हैं इनमें श्रिलंका के कमेंडू मेंडिस, इंडिया के अक्षय कर्णवार, जो दोनों ही हाथों से स्पिन बॉलिंग करते हैं लेकिन पाकिस्तान में एक ऐसा प्लेयर है यासिर जान जो दोनों ही हाथों से फास्ट बॉलिंग कर सकता है और लगभग बराबर गती से हाला कि इनमें से किसी भी खिलाडी ने अब तक इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेला है छठा केस्ट अब तक जो पांच केटेगरी मैंने आपको बताए वो सभी प्लेयर्स लिखने के लिए अपने नेचरल हैंड का इस्तमाल करते हैं लेकिन अगर आपने कभी ध्यान दिया हो तो सचिल और्टोग्राफ देते समय लेफ्ट हैंड का इस्तमाल करते दिखाई देते हैं जबकि उनका नेचरल हैंड राइट हैंड है वो बॉलिंग, बैटिंग और बॉल थ्रो करना सारे काम अपने राइट हैंड से करते हैं वैसे तो लेफ्ट हेंडर्स को कई बार राइट हैंड से लिखने की ट्रेनिंग देखर कनवर्ट करा दिया जाता है लेकिन एक राइट हैंड परसन को लेफ्ट हैंड से लिखते देखना अलग है दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही इसी तरह की और भी नॉलेज लेकर आपके सामने आता रहूंगा इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद